Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सादी चूड़ीदार सलवार। हम यहाँ पर सादी चूड़ीदार सलवार की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी सीखेंगे। इससे पहले भी मैंने कई ड्राफ्टिंग और थ्योरी के वीडियो अपलोड किए हैं अपने चैनल पर, उनकी सारी वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर वहाँ चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें जो चूड़ीदार सलवार है, ये simpal chudidar salwar है, इसमें हम बेल्ट नहीं लगाएंगे। तो इसके लिए हमारा क्या क्या मेज़रमेंट होगा वो पहले हम देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारी आ जाती है सलवार की लंबाई। अब चूड़ीदार सलवार की लंबाई हमें उतनी लेनी, जितनी हमारे कपड़े की लंबाई ज़्यादा होगी उतनी चूड़ियाँ हमारी सलवार में आएगी नीचे पैर के भाग में। वहाँ पर ज़्यादा अगर चूड़ी आपको चाहिए तो आपकी उसकी लंबाई ज़्यादा ले लीजिए और कम चाहिए तो कम ले लीजिए, यानी कि जो सलवार की लंबाई होगी वो हमारे अनुसार होगी कि हमें कितनी रखनी है। उसके बाद हमारा आ जाता है कमर। कमर हमारी है थर्टी इंच, कमर हमारी यहाँ पर है थर्टी इंच। अब हम यहाँ पर बेल्ट यूज़ नहीं करेंगे, इसी में हम हमारी मोरी बनाएंगे। तो जो हमारा कपड़ा जितनी चौड़ाई होगी उतनी चौड़ाई हम बेल्ट की रखेंगे। देखिए, इसके बाद हमारा आ जाता है हिप। हिप है चौंतीस इंच। मोड़ भाग या आसन, ये वाला जो हमारा हिस्सा होता है वो मोड़ भाग कहलाता है। तो जो हमारा आसन होगा वो पंद्रह इंच का है। मोरी है सिक्स इंच। जो हमारा बॉटम मोरी रखेंगे, चूड़ीदार सलवार में मोरी छोटी होती है तो यहाँ हम मोरी सिक्स इंच रखेंगे। इसके बाद यहाँ आप ये नोट कर लीजिए, दो तीन नोट मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। चूड़ीदार के लिए हमें कपड़े को चार भाग में रखेंगे। देखिए, कम से कम चूड़ीदार बनाने के लिए हमें दो मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी और हमें इसे चार भाग में फोल्ड करना रहेगा। इसके बाद हम जो भी हमारी कमर की चौड़ाई है उसमें सिक्स इंच का मार्जिन पर निशान लगा देंगे। देखिए, हमें अपने कपड़े की चौड़ाई जितनी चौड़ाई है उतनी चौड़ाई ही रखनी है कमर के लिए। पर अगर आप चाहते हैं कि आपको कमर पर ज़्यादा चौड़ाई नहीं चाहिए तो आप अपने कमर के मेज़रमेंट के अनुसार उसमें सिक्स सिक्स इंच का मार्जिन प्लस कर दे और फिर उस पर निशान लगा दे। इसके बाद हम कमर से पंद्रह इंच का मोड़ भाग का निशान लगाएंगे। जो कमर से देखिए इधर खुले भाग की तरफ हम मोड़ भाग का निशान पंद्रह इंच पर लगा देंगे। इसके बाद हमारे एक नोट ये लिख लीजिए, इसमें जो मोरी होती है, मोरी को हम चूड़ीदार में मोरी की सल, जो मोरी होती है वो छोटी होती है, तो यहाँ मोरी की जो हम चौड़ाई रखेंगे वो सिक्स इंच रखेंगे। ठीक है, ये आप इधर नोट कर लीजिए इसकी थ्योरी। इसके बाद हम ड्राफ्टिंग पे आते हैं। तो यहाँ पर ड्राफ्टिंग हमारी देखिए, ये हमारी कमर आ जाती है। इसके बाद हमारा ये है आसन का हिस्सा या मोड़ भाग भी बोलते हैं इसे। तो हम खुली भाग की साइड यहाँ आसन पर निशान लगाएंगे। तो आसन का निशान हम पंद्रह इंच पर लगाएंगे या आप आपकी लंबाई के अनुसार लगाएं। आप देखिए यहाँ जो भी हमारा हिप का भाग होता है उसमें हम तीन से भाग देंगे और उसके बाद उसमें एक इंच प्लस कर देंगे, यानी हिप का हमारा तीसरा भाग प्लस वन। यहाँ आसन पर हमें निशान लगाना है। तो यहाँ पंद्रह इंच पर हमने आसन का निशान लगाया है।
इसके बाद देखिए यहाँ हमारा बॉटम में आ जाता है मोरी वाला भाग। तो यहाँ बंद भाग की तरफ से हम इस तरह चौड़ाई में सिक्स इंच का निशान लगा देंगे। देखिए हमने यहाँ चौड़ाई पर ये सिक्स इंच का निशान लगा लिया है। ये इस तरह से बंद भाग की साइड हम निशान लगाएंगे। अब हम ऊपर भी यहाँ पर भी सिक्स इंच का ऐसे निशान लगाएंगे। हमारी जो सलवार की लंबाई है यहाँ हमने सिक्स इंच का निशान लगाया। इसके बाद हम यहाँ पर भी सिक्स इंच का निशान लगा देंगे और आसन से इस तरह से देखिए आसन से हम यहाँ पर ऐसे गोलाई दे देंगे। देखिए यहाँ हमने ये गोलाई दे दी है। गोलाई देने के बाद हमने जो जैसे भी निशान लगा है वैसे ही हमें इसे कट कर लेना है। ये सादी सलवार है तो इसमें ज़्यादा हमें निशान नहीं लगाने हैं। ऊपर से कमर भाग ये हमारा इतना दो इंची ये हमारी यहाँ पर नेफा हो जाएगा। इसी में हम नेफा बनाएंगे। यहाँ हम बेल्ट नहीं लगा रहे हैं तो इसी के अंदर हम हमारा नेफा भी निकालेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूड़ीदार सलवार की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी आपको बता दी है। अब मैं आपको इसको पेपर पर कट करके बताती हूँ कि आपको कैसे निशान लगाना है और किस तरह से कपड़े को कट करना है। अब देखिए हमने यहाँ पर इस इस पेपर को इस तरह से चार भाग में फोल्ड कर लिया है। कपड़े को भी हमें इसी तरह से लंबाई में चार भाग में फोल्ड कर लेना है। अब हमारी ये जो बंद वाली भाग है, बंद वाली साइड हमारी ये लंबाई हो गई। इसके बाद हमारा ये जो हिस्सा है वो कमर का हिस्सा आ गया। ये हमारा हिस्सा है कमर का हिस्सा। यहाँ से हम नेफा निकालेंगे। इसके बाद हमें आसन पर लगाना है। जो खुली वाली भाग रहेगी वहाँ पर आसन का निशान लगाना है। ये बहुत ही सादी और सिंपल सलवार है, आप आसानी से इसे बना सकते हैं। देखिए जैसे पंद्रह इंच पर हमने यहाँ पर लगा दिया हमारा ये आसन का निशान। तो इस तरह से आसन का निशान लगाएंगे और हम डेढ़ इंच की यहाँ पर ऐसे गोलाई देंगे। ये हमारा आसन का, ये कमर का हिस्सा हो गया है। ये जो हमारा कमर का हिस्सा, ये हमारा हो गया आसन। देखिए पंद्रह इंच पर इस तरह से हमने आसन का निशान लगा दिया। अब हमें यहाँ बॉटम में मोरी की चौड़ाई पर निशान लगाना है। तो मोरी की चौड़ाई पर निशान हम इस तरह से लगाएंगे। हम यहाँ पर सिक्स इंच, जैसे ये सिक्स इंच है तो हमने सिक्स इंच पर इस तरह से मोरी की बॉटम पर निशान लगा दिया। ये हमारी मोरी है, ये हमारा जो सलवार की मोरी है। यहाँ हमने छः इंच का निशान लगाया। इसी तरह यहाँ पर भी हम इसको ऐसे गोलाई देते हुए हमें इसके आसन से मिला देना है। देखिए ये यहाँ पर इस तरह से यहाँ गोलाई देते हुए हमें इसे आसन से मिला देंगे। बस जो चूड़ीदार की सलवार, चूड़ीदार सलवार है हमारी, ये सादी चूड़ीदार सलवार, इसमें हमें सिर्फ हमारा कमर का मेज़रमेंट, आसन और हमारी मोरी का निशान लगाना होता है। देखिए इस तरह से हमने यहाँ मोरी, ये हमारा आसन और कमर पर निशान लगा दिया है और जो हमारा आसन है उसको गोलाई देते हुए ऐसे मोरी से मिला दिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे।
देखिए आपको कपड़े पर भी आपके मेज़रमेंट के हिसाब से ऐसे ही निशान लगाने हैं। देखिए यहाँ से आसन को भी हम इस तरह गोलाई में कट कर लेंगे। देखिए हमारे यहाँ पर दोनों भाग तैयार हो गए हैं। ये तो हमारे, ये हमारा फर्स्ट पेयर और ये सेकंड पेयर, यानी कि दोनों तरफ के भाग हमारे तैयार हो गए हैं। जब हम इन्हें जोड़ेंगे तो पहले हम इन्हें आसन से जोड़ेंगे, फिर हम नेफा तैयार करेंगे और उसके बाद हम ये फ्रंट भाग जोड़कर इस तरह से लंबाई पर इनको जोड़ देंगे। देखिए मैं यहाँ पर गम की सहायता से इन्हें आपको अटैच करके बताती हूँ। इसे हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। देखिए जो हमारी नाड़ी का भाग है यह तैयार हो जाएगा। और यहाँ खुले भाग की तरफ से हमें ये यहाँ इस जो आगे फ्रंट वाला भाग है यहाँ हमें इसे खुला रखना है। इसके बाद हम देखिए इसके बाद हम इसे फ्रंट भाग से जोड़ेंगे। हम फ्रंट भाग से इन्हें इस तरह से जोड़ेंगे। हमें ऐसे ही इनको आगे के भाग की तरफ से जोड़ना है। देखिए मैंने बस यहाँ पेपर को आपको जोड़कर बता दिया है। इस तरह से हम हमारी जो सलवार है, देखिए इस तरह से हमारी जो सलवार है simpal chudidar salwar को हम तैयार कर सकते हैं। इसके बाद हम मोरी पर भी यहाँ नीचे बॉटम में भी ओट कर सिलाई लगा देंगे। जो चूड़ीदार सलवार है वो आसानी से बनकर तैयार हो जाएगी। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.